Hello friends, welcome to Success Netra. और जो आज हमारा Time and Work का लेक्चर नंबर सेवन रहने वाला है। एंड एज यूजुअल, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो भी हमारे ये लेक्चर है इसके अंदर जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं वो राकेश यादव सर की बुक SSC मैथमेटिक्स से लिए गए हैं। तो इन क्वेश्चन को क्रिएट करने का जो कंप्लीट क्रेडिट जाता है वो राकेश यादव सर को जाता है। यहाँ पर जो ये क्वेश्चंस हैं उनका हम बेस्ट सोल्यूशन क्या हो सकता है वो प्रोवाइड करने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। अगर हम बात करें आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसमें ये है कि तीन आदमी हैं वो एक काम को छः दिन के अंदर में पूरा कर देते हैं, लेकिन काम शुरू करने के दो दिन बाद तीन आदमी उनके साथ और जुड़ जाते हैं, तो शेष कार्य पूरा करने में उतने उन्हें कितना समय लगेगा या कितने दिन उनको लगने वाले हैं। तो अगर हम बात करें ये क्या कह रहा है कि तीन दिन के अंदर में तीन आदमी आपको छः दिन के अंदर में पूरा का पूरा काम आपका कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, अगर हमको टोटल वर्क निकालना है तो जैसे हम पहले निकालते हुए आए हैं तो इन दोनों की जो मल्टीप्लाई करेंगे हम तो हमारा टोटल वर्क आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा वर्क कितना आ जाएगा आपका अट्ठारह यूनिट यहाँ पे आपका वर्क आ गया, यानी कि अट्ठारह का यहाँ पे आपका वर्क आ गया। अब ये क्या कह रहा है कि काम शुरू करने के दो दिन, यानी कि दो दिन तक जो काम शुरू करा उस समय कितने आदमी थे, यानी कि आपके तीन ही आदमी थे। तो दो दिन के अंदर कितना काम हो गया होगा, इन दोनों की हमने मल्टीप्लाई करी तो हमारा छः यूनिट हमारा काम यहाँ पे हो गया है। तो टोटल काम कितना बचा है, टोटल काम है हमारा अट्ठारह यूनिट, जो रिमेनिंग वर्क है वो आपका है आपका अट्ठारह माइनस सिक्स, यानी कि आपका जो बारह यूनिट है वो आपका काम यहाँ पे अभी बचा हुआ है। अब ये कह रहा है कि उनके साथ में अब तीन आदमी और जुड़ जाते हैं। तो पहले कितने आदमी थे आपके, तीन आदमी, अब कितने जुड़ और जुड़ गए, तीन आदमी, अब टोटल कितने हैं आपके, छः आदमी हैं। तो छः आदमी बारह यूनिट काम कितने दिन के अंदर में कर लेंगे, इसको हम छः से डिवाइड कर देंगे तो कितना आपका आंसर आ जाएगा आपका दो दिन के अंदर में आपका ये वर्क कंप्लीट हो जाएगा। देन आपका आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है यदि चार पुरुष या छह महिलाएँ एक काम को सात घंटे प्रतिदिन काम करके बारह दिनों में पूरा कर सकते हैं, दस पुरुषों और तीन महिलाओं को एक दिन में आठ घंटे एक साम एक साथ काम करते हुए दुगने बड़े काम को पूरा करने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ पे ये क्या कह रहा है, पहली चीज़ है कि चार पुरुष या छह महिलाएँ, चार पुरुष है या छह महिलाएँ हैं, तो ये दोनों आपकी इक्वल है। यहाँ से क्या करेंगे, इनकी जो पर डे की एफिशिएंसी है, कार्य क्षमता, वो हम निकाल लेंगे। तो मैन आउट ऑफ वुमेन यानी कि छः बटे चार, तो जो <coughs> आदमी की एफिशिएंसी है वो है तीन यूनिट पर डे, और जो आपकी फीमेल है उसकी एफिशिएंसी कितनी है आपकी दो यूनिट पर डे। तो जैसा कि हम निकालते हैं टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, तो या तो आप मे-, मेल से निकाल लीजिए या फिर आप फीमेल से निकाल लीजिए। हम क्या करेंगे, यहाँ से मेल से निकालने की कोशिश करते हैं, यानी कि चार आदमी आपके सात घंटे प्रतिदिन काम करके आपका जो बारह दिनों के अंदर में काम पूरा कर सकते हैं। तो टोटल वर्क हमारा कितना आएगा, चार इंटू सात इंटू बारह यूनिट।
तो हमारा टोटल काम आ गया आपका इतना। अब ये कह रहा है कि इससे दो गुना काम करना है, यानी कि हमको जो काम कितना है वो कितना करना है, दो इंटू चार इंटू सात इंटू बारह, इतना काम हमको करना है। और इस काम को करना कितने लोगों को है, वो है आपका दस आदमी हैं और आपका तीन महिलाएं हैं, इनको काम करना है और ये आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करेंगे। तो दस आदमी कितना काम करेंगे दिन के अंदर में, आदमी कितना काम करता है आपका, एक आदमी तीन यूनिट, यानी कि कितना होगा तीस यूनिट तो आपका आदमी कर देंगे, और महिलाएं कितने करेगी आपका, तीन महिलाएं हैं, यानी कि आपका छः यूनिट ये कर देंगे। टोटल छत्तीस यूनिट काम एक दिन के अंदर में हो रहा है। तो छत्तीस इंटू आठ घंटे काम कर रहे हैं और इंटू एक्स, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, यहाँ से आपकी एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। तो बारह तीन छत्तीस आपका दो चौक आठ एंड देन आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा, जो बचा यहाँ पे आपका सात, यानी कि आपका सात आपका ये दिन के अंदर में इस कार्य को ये पूरा यहाँ पे आपका कर लेंगे। पहले हमने यहाँ पे क्या किया, अ, हमने किया कि जो, अ, जो आदमी है और जो महिलाएं हैं उनकी एफिशिएंसी हमने निकाल ली। एफिशिएंसी निकालने के बाद हमने जो टोटल काम है उसको हमने काम हमने निकाल लिया और टोटल काम निकालने के बाद में जो भी आया हमारा उसको हमने जितना हमारा एक दिन के अंदर में काम हो रहा है उससे हमने डिवाइड कर दिया, तो देन हमारा आंसर यहाँ पे इजीली आ गया आपका सात यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, दो आदमी एक काम को छः दिन के अंदर में पूरा कर सकते हैं, लेकिन वाई महिलाएं ऐसा करने, वाई महिलाएं इसी काम को तीन दिन में कर सकती हैं, तो एक पुरुष और एक महिला द्वारा एक दिन में किए गए कार्य का अनुपात क्या होगा। ये क्या कह रहा है कि आपका दो आदमी यानी कि दो आदमी किसी काम को एक्स दिन के अंदर में पूरा कर सकते हैं, तो आपका एक्स डे ये आपका हमारा टोटल काम हो गया। लेकिन जो महिलाएं हैं वो क्या है, वाई महिलाएं, वाई जो आपकी फीमेल है यानी कि वाई आपकी जो महिलाएं हैं वे इसी काम को तीन दिन के अंदर में पूरा कर सकते हैं। तो हमको क्या चाहिए, मेल आउट ऑफ आपका जो फीमेल है उसकी एफिशिएंसी चाहिए। तो मेल आउट ऑफ फीमेल की एफिशिएंसी कितना होगा, ये आपका हो गया यानी कि थ्री डी वाई बटे आपका टू डी एक्स, डी से आपका डी डिवाइड हो गया तो आपका कितना आ जाएगा आपका three Y into two X, तो देन आपका आंसर हो जाएगा ये वाला, आपका आंसर फर्स्ट यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, ए और बी एक काम को क्रम से 18 और 24 दिन के अंदर में कर सकते हैं। उन्होंने आठ दिनों तक एक साथ काम किया और फिर ए चला गया, तो शेष कार्य बी द्वारा कितने समय के अंदर में समाप्त कर लिया जाएगा। तो क्या कह रहा है कि ए किसी काम को कितने दिन में अंदर कर, कर सकता है, अट्ठारह दिन के अंदर में, जो बी है वो उस काम को कितने दिन में कर सकता है आपका चौबीस दिन के अंदर में। इनका एलसीएम कितना आ जाएगा आपका आ जाएगा बहत्तर, तो टोटल वर्क हमारा हो गया यहाँ पे बहत्तर यूनिट। आपका ए की एक दिन की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी चार, बी की एफिशिएंसी एक दिन कितनी आ जाएगी आपकी तीन, इससे इसको डिवाइड कर दिया तो ये क्या रहा है कि उन्होंने आठ दिन तक एक साथ काम किया। तो ए की एफिशिएंसी कितनी है? चार, बी की एफिशिएंसी कितनी है? तीन, तो दोनों की एफिशिएंसी कितनी होगी आपकी? सात। कितने दिन तक काम किया उन्होंने? आठ दिन तक, सात तो सात आठ एक छप्पन, छप्पन यूनिट उन्होंने काम पूरा कर लिया, तो बारह में छः गए छः, और आपका आपका जो यहाँ पे है आपका सोलह यूनिट यहाँ पे आपका काम बच गया। अभी सोलह यूनिट काम किसको करना है आपका? बी को करना है, और बी की कितनी एफिशिएंसी कितनी है आपकी? तीन यूनिट, तो सोलह बट्टे तीन यानी कि आपका पाँच से ही एक बटा तीन, इतना दिन इनको इस कार्य को करने में लगने वाले हैं। तो देन आपका आंसर हो जाएगा ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि ए एक काम को बारह दिन के अंदर में कर सकता है, बी उसी काम को अट्ठारह दिन के अंदर में कर सकता है। वे दो दिनों तक एक साथ काम करते हैं, फिर ए चला चला जाता है, तो शेष कार्य को करने में पूरे को बी को कितना समय लगेगा। फिर हमने किया एलसीएम लिया, तो ए की एफिशिएंसी आ गई बारह तीन छत्तीस, बी की एफिशिएंसी आ गई।